Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज है थर्सडे और हमने वेडनेसडे को यानी कि कल हमने किया था क्या, नेशनल और इंटरनेशनल current affairs का सब्जेक्टिव डील। आज हम उसी नेशनल और इंटरनेशनल current affairs जो हमने कल डील किया है उसका हम लेकर के आए हैं क्या आपके पास में MCQ सीरीज। तो ये जो आज का आपका सेशन है ये आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एक्चुअली में जो आप लोगों को ग्रूम करेगा वो करेगा MCQ। एक बार आप किसी भी चीज को, चाहे आपका सब्जेक्टिव हो या मैं बोलूं आपका स्टैटिक पोर्शन हो जीएस का, चाहे current affairs हो, जब तक आप लोग MCQ सॉल्व नहीं करेंगे तब तक आप अपने वन डे एग्जाम में थोड़ा सा लैग करते रहेंगे। इसलिए सब्जेक्टिव पहले पढ़ेंगे, फिर आप पढ़ेंगे क्या MCQs, जहां त्रुटियां होंगी वहां पर अपना स्व अवलोकन करके उसका क्या करवाएंगे आप लोग, सुधार करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। सबसे पहला क्वेश्चन है, which country became the 99th member of International Solar Alliance to ratify this framework agreement? या फिर कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां देश बन गया है जिसने इसके फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की पुष्टि कर ली है? हमको मालूम है जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है या फिर आईएसए है, ये इंडिया और फ्रांस, इंडिया और फ्रांस की क्या है, एक साझेदारी है जो आपके पूरे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में रहने वाले देश हैं, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के पूरे बीच में रहने वाले जो आपके पूरे देश हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, ट्रॉपिकल रीजन, इन देशों का एक क्या बनाया जा रहा है, एक अलायंस बनाया जा रहा है ताकि हम जो सोलर एनर्जी है, सौर ऊर्जा है, उसको हार्नेस कर सकें, है ना, और उसका हम ऑप्टिमम यूज कर सकें। इसलिए हमने क्या बनाया है, एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस। वर्तमान में इसमें 119 सदस्य कंट्रीज हैं, सदस्य देश हैं, और इन 119 में से 99 ने इनका क्या किया है, इस सो, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो फ्रेमवर्क है उसमें क्या कर लिया है, साइन कर लिया है। मतलब जो मापदंड हम इसमें <clears throat> बनाए हैं उन मापदंडों को अपने देश में लागू करने के लिए इन्होंने क्या कर लिया है, अपनी एग्रीमेंट दे दी है। तो इन्होंने क्या कर लिया है, एग्रीमेंट पर साइन कर दिया है। और ये जो निन्यानवेवां देश है वर्तमान में, ये कौन सा देश बन गया है, ये आप लोगों को जवाब देना है। A Germany, B France, C Spain या फिर डी पाकिस्तान।
वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन का यूज करेंगे और हर क्वेश्चन का आंसर आप साथ साथ देते जाएंगे। स्व अवलोकन जरूर करेंगे, है ना, हमको दिखाने के लिए नहीं, आपको अपना स्व अवलोकन होना चाहिए। हमारे लिए रिजल्ट आपका जो आएगा वही हमारे लिए सब कुछ होगा, है ना। तो option A Germany, B France, C Spain या फिर डी पाकिस्तान। तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा सी स्पेन। स्पेन बन गया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का निन्यानवेवा देश। अब इसमें अगला ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है, total member signatory to International Solar Alliance, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन पर हस्ताक्षर करने वाले कुल कितने कुल कितने सदस्य देश हैं पूछ रहा है, कुल कितने हैं। तो क्या 109 है, 129 है, 119 है या एक है, ठीक है। तो हमारे पास में total member signatory to International Alliance कितने हो जाएंगे, 109, 129, 119 या फिर एक सौ उनतालीस। इसका आप लोग जवाब देंगे। तो इसका जवाब आप लोगों के लिए हो जाएगा 119। 119 देश हैं जिन्होंने अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन पर क्या कर लिया है, हस्ताक्षर कर लिया है। तीसरा क्वेश्चन हमारे पास में आ जाता है, who has become the acting president of Iran. जैसा कि कल हमने पढ़ा, ईरान के राष्ट्रपति, विदेश मंत्री समेत नौ अन्य लोगों की एक दुखद विमान दुर्घटना में, हेलीकॉप्टर क्रैश में क्या हो गई है, मृत्यु हो गई है, जिसके बाद में वहां के जो वाइस प्रेसिडेंट है ईरान के, उनको क्या कर दिया गया है, प्रेसिडेंट के रूप में कार्यवाहक राष्ट्रपति का क्या कर दिया गया है, उन्हें उस पद पर बैठा दिया गया है और बोला गया है 50 दिनों के अंदर, विद इन 15 डेज ईरान में राष्ट्रपति चुनाव हो जाने चाहिए। तो ये आपसे पूछ रहा है कि एक्टिंग प्रेसिडेंट कौन है। जब तक ईरान का नया राष्ट्रपति नहीं आ जाता तब तक एक्टिंग प्रेसिडेंट ही उसके सारे कार्यों को क्या करेगा, वहन करेगा, इसलिए उसे क्या कहा जा रहा है, कार्यवाहक राष्ट्रपति। तो पहले है मोहम्मद मुखाबिर, दूसरे हैं इब्राहिम रईसी, तीसरे हैं हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियन और चौथे हैं अली बघेरी। तो आपको मालूम है इब्राहिम रईसी वहां के राष्ट्रपति थे जो खत्म हो गए। हुसैन अमीर वहां के क्या थे, फॉरेन मिनिस्टर थे। ये वहां के वर्तमान क्या है, विदेश मंत्री हैं। तो हमारे पास में option number A Mohammad Mokhber क्या हो जाते हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट हो जाते हैं या फिर कार्यवाहक राष्ट्रपति बन जाते हैं। Which country top the World Travel and Tourism Index 2024? हाल ही में आपको मालूम है World Economic Forum, World Economic Forum.
यानी कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा एक इंडेक्स रिलीज किया गया है जिसको हम बोलते हैं world travel and tourism report या फिर विश्व यात्रा और पर्यटन सूचकांक 2024। आपसे पूछ ये रहा है कि इस सूचकांक में पहला स्थान किसने हासिल किया? क्या ये ए जापान है, बी स्पेन है, सी अमेरिका है या फिर डी स्विट्जरलैंड है? तो जल्दी से जल्दी इसका आप लोग जवाब देंगे या तो अपनी कॉपियों में या फिर कमेंट सेक्शन का यूज करके। A Japan, B Spain, C America, D Switzerland. तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number C. Option number C यानी कि अमेरिका को सबसे दुनिया का पर्यटन प्रिय स्थान माना गया है। दूसरे नंबर पर है स्पेन और तीसरे नंबर पर है जापान। इसमें भारत का कौन सा रैंक रहा है, इसका भी जवाब आप लोग देंगे। तब तक हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। Which of the following is not true about World Travel and Tourism Index? मतलब विश्व यात्रा और पर्यटन सूचकांक के बारे में क्या सच नहीं है, नॉट ट्रू पूछ रहा है। तो इनमें से क्या सही नहीं है? अब एक एक करके हम क्या करते हैं, सारे स्टेटमेंट्स को पढ़ते चलते हैं। It is released by World Economic Forum, अब भी हमने देखा बिल्कुल सही है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज किया जाता है। It is calculated on a scale of seven, one being the best and seven being the worst achievers. Option C, America, Spain and Japan ranked top three countries for travel tourism in India, so in world. ये भी सही है, अभी पिछले ही क्वेश्चन में हमने देखा। इसके बाद में India with 4.25 stands on rank 39 in 2024। तो हमारे चार ऑप्शंस में से कौन सा गलत है हमको ये चूज करना है, या फिर कौन सा सही नहीं है ये चूज करना है। तो क्या इंडिया थर्टी नाइन्थ रैंक पर है 4.25 पॉइंट्स के साथ में? तो ये भी हमारा बिल्कुल सही है। तो हमारे पास एकमात्र जो आपका क्या बच जाता है ऑप्शन, वो बच जाता है it is calculated on the scale of seven. इसकी गणना सात के पैमाने पर की जाती है, एक सबसे अच्छा और सात सबसे खराब उपलब्धि वाला होता है। तो इसका जो इस स्टेटमेंट का जो पहला पार्ट है ये, इसकी गणना सात के पैमाने पर की जाती है, ये बिल्कुल सही है। लेकिन इसके बाद का जो पोर्शन है आपका, यानी कि एक सबसे अच्छा और सात सात सबसे खराब होता है, ये है आपका गलत। ये वन टू सेवन के स्केल में मापने वाला इंडेक्स है। इसमें वन जो होता है ये वर्स्ट होता है, सबसे खराब पर प्रदर्शन करने वाला जो भी होगा उसे एक पॉइंट दिया जाएगा, और सात पॉइंट जिसे मिलेंगे वो बेस्ट होगा।
सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला। तो इंडिया को बना मिला है कितना, 4.25 मार्क्स मिले हैं या फिर पॉइंट्स मिले हैं, जिसके बाद इंडिया कौन से रैंक पर आ गया है, तो वो आ गया है थर्टी नाइन्थ रैंक पर। अगला क्वेश्चन चलते हैं, who amongst the following is, तो हमारा पिछले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number B, it is calculated on the scale of 7, 1 being the best and 7 being the worst. ये हमारा आंसर हो जाएगा, लेकिन स्टेटमेंट हो जाएगा क्या, गलत। Who amongst the following is richest man in India with 10 rank all over the world according to Bloomberg Billionaire Index? Bloomberg के बिलियनियर इंडेक्स के 2024 के संस्करण के अनुसार निम्न में से कौन ऐसा भारतीय व्यक्ति है जो भारत का सबसे अमीर आदमी है, जो पूरी दुनिया में 10वें स्थान पर है? कल ही हमने इसे देखा है और ये आप लोगों के लिए वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन है हमारे पास में A Mukesh Ambani, B Gautam Adani, C Ratan Tata या फिर D Naveen Jindal. A Mukesh Ambani, B Gautam Adani, C Ratan Tata या फिर डी नवीन जिंदल। तो इसके आंसर कौन हो जाएंगे? इसके आंसर हो जाएंगे आपके बी गौतम अडानी। गौतम अडानी पूरी दुनिया में टेंथ रैंक पर हैं और साथ ही मुकेश अंबानी जो है वो ट्वेल्थ रैंक पर आ गए हैं। ठीक है, तो ये है हमारे भारत के दो प्रमुख अमीरों की क्या रैंकिंग पूरी विश्व में ब्लूमबर्ग के अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who amongst the following created a world record in youth weightlifting competition held at Lima, Peru? Lima नामक जगह है जो पेरू में है। 2024 में वहां क्या हुआ है, youth weight lifting competition organise कराया गया है। निम्न में से किसने पेरू 2024 में आयोजित युवा भारोत्तोलन प्रतियोगिता में विश्व रिकॉर्ड बनाया है? ए सैराज परदेसी, साई राज परदेसी, बी बाबूलाल, सी जोशना साबर या फिर डी प्रीति स्मिता भोई। तो कौन है जिसने विश्व रिकॉर्ड बनाया है? ये है आपकी option number D Preeti Smita Bhoi. हमारे यूथ वेट लिफ्टिंग कंपटीशन में पूरी दुनिया में विश्व कीर्तिमान रचने वाली हमारी जो एक <clears throat> वेट लिफ्टर है भारत से, उनका नाम है क्या? प्रीति स्मिता भोई। और इन्होंने यहाँ क्या जीता है? गोल्ड मेडल जीता है और विश्व कीर्तिमान भी बनाया है। इसके बाद में हमारे पास में दूसरी है जोशना, इन्होंने इसी कंपटीशन में सिल्वर मेडल भी जीता है, यानी कि सेकंड रैंक पर रही ये। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। विश्व पैरा एथलेटिक्स में प्रतियोगिता में भारतीय खेप की कुल पदक संख्या कितनी रही? What was the total medal tally of India consignment of World Para Athletics Competition?
तो भारतीय जो दल रहा विश्व पैरा एथलेटिक्स में आज तक का हमारा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स में। इसमें हमारे पास में छह गोल्ड मेडल हमने जीते हैं, तीन रिकॉर्ड्स बनाए हैं, एक हमने विश्व रिकॉर्ड बनाया है, एक हमने एशियन रिकॉर्ड बनाया है और एक हमने चैंपियनशिप रिकॉर्ड बनाया है। तो इस सवाल में फिलहाल आपसे पूछा जा रहा है कि कितने कुल पदक हमने हासिल किए हैं, क्या ये ए सत्रह है, बी अट्ठारह है, सी उन्नीस या फिर डी बीस। <clears throat> इसका जवाब आप लोग देंगे सत्रह, अठारह, उन्नीस या फिर बीस। तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सत्रह। तो टोटल हमारे पास में छह गोल्ड या फिर छह स्वर्ण पदक हैं, पांच सिल्वर हैं या फिर रजत पदक हैं और उसी प्रकार छह ब्रोंज मेडल हैं। और सत्रह मेडल्स के साथ में भारत जो है ओवरऑल छठवें स्थान पर रहा, सिक्स्थ रैंक पर। फर्स्ट रहा कौन आपका? चाइना, दूसरा रहा ब्राजील और तीसरा रहा उज्बेकिस्तान। और इंडिया रहा कौन से रैंक पर? इंडिया रहा छठवें स्थान पर। छह गोल्ड, पांच सिल्वर और छह ब्रोंज के साथ में टोटल सत्रह मेडल्स के साथ में ये हमारा टोट क्या रहा है आज तक का बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है, है ना। तो क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली ये भी पूछा जाएगा, भारत हाल ही में हुए 2024 के विश्व पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता में किस स्थान पर रहा? तो हमारा कौन से स्थान पर रहा है ये? छठवें स्थान पर। आगे चलते हैं। <clears throat> निम्न में से किस विश्व विश्व निम्न में से किसने विश्व एथलेटिक्स प्रतियोगिता 2024 में आ, मेडल तालिका में क्या पाया है? स्वर्ण पदक पाया है, गोल्ड मेडल पाया है। ठीक है, ये इससे पूछा जा रहा है। तो क्या ये दीप्ति जीवांश हैं, क्या ये सचिन खिलारी हैं, क्या ये मरियप्पा थांगावेलू हैं या फिर ये सुमित अंतिल हैं? तो हमारे पास ऑप्शंस ऐसे बन जाते हैं, केवल एक, एक और दो, एक दो तीन और ऑप्शन डी लिखा है एक दो तीन और चार, यानी कि सभी। तो आप लोग इसका जवाब देंगे, किनको किनको गोल्ड मेडल मिला है हाल ही में हुए पैरा एथलेटिक्स कंपटीशन जो हुआ है आपका, कहाँ कहाँ हुआ है? कोबे जापान में इसका क्या किया गया था, आ, प्रतिस्पर्धा ऑर्गेनाइज कराई गई थी। तो क्या ये दीपिका सॉरी दीप्ति जीवांश हैं?
क्या ये सचिन खिलारी हैं? क्या ये मरियप्पन थांगावेलू हैं? क्या ये सुमित अंतिल है? तो एक दो तीन, ये तीन वो लोग हैं जिन्होंने क्या किया है, कोई ना कोई रिकॉर्ड बनाया है। दीप्ति जो है उन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है किसमें? 400 मीटर रेस में। सचिन खिलारी जो है उन्होंने एशियन रिकॉर्ड बनाया है शॉर्ट पुट में। और मरियप्पन थंगावेलू जो है इन्होंने क्या बनाया है, चैंपियनशिप रिकॉर्ड बनाया है मेंस हाई जंप में। और इन तीनों को ही क्या मिला है, गोल्ड मेडल मिला है। साथ ही आपके जो सुमित अंतिल हैं इन्होंने भी क्या हासिल किया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। तो यहां से आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही, यानी कि वन टू थ्री एंड फोर सभी। आगे चलते हैं। What is true about the recently held World Para Athletics Competition India performance? तो आपसे ऐसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं कि इनमें से क्या सही है पूछा जा रहा है, what is true पूछा जा रहा है, what is not true नहीं पूछा जा रहा है। आप लोग क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, जितने देर में हम डील करते हैं उतने देर में आप जल्दी से पढ़ेंगे, कमेंट सेक्शन का यूज करेंगे, अपने कॉपी का यूज करेंगे और आंसर्स को क्या करेंगे, मार्क करते चलेंगे। India won a total of 70 medals, 17 medals with 6 gold, 5 silver and 6 bronze medals. बिल्कुल सही। Deepthi Jeevanji created a world record in 400 metre race, बिल्कुल सही। Sachin Khilari created an Asian record in shot put, ये भी बिल्कुल सही है। Mariyappan Thangavelu created a championship record in high jump. ये सभी के सभी हमारे पास में क्या है, सही स्टेटमेंट्स हैं। तो ऑप्शन हमारे पास ओनली वन, वन एंड टू, वन टू थ्री या फिर वन टू थ्री फोर। क्या पूछ रहा है, not true पूछा है या ट्रू पूछ रहा है? ट्रू पूछ रहा है, इसलिए हमारे पास ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी कि वन टू थ्री और फोर सभी सही हैं। आगे चलते हैं। वही है, हाल ही में आयोजित विश्व पैरा एथलेटिक्स प्रतियोगिता भारत के प्रदर्शन के बारे में क्या सत्य है? भारत ने छह स्वर्ण, पांच रजत, छह कांस्य पदक के साथ में कुल सत्रह पदक जीते हैं। दीप्ति जीवांश ने 400 मीटर दौड़ में विश्व रिकॉर्ड बनाया है। सचिन खिलारी ने शॉर्ट पुट में एशियाई रिकॉर्ड बनाया है। मरियप्पन थांगावेलू ने ऊंची कूद में चैंपियनशिप रिकॉर्ड बनाया है। तो केवल एक, एक, दो, एक, दो, तीन और एक, दो, तीन, चार, कौन सा सही है? तो ये एक, दो, तीन, चार सभी सही हैं। अगला देखते हैं, who amongst the following became the oldest and youngest person of India to climb the highest peak of the world, that is Mount Everest. और माउंट एवरेस्ट, इस क्वेश्चन को डील करने से पहले आप लोग बताएंगे माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है। ठीक है, अब हमारे पास क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला भारत का सबसे बुजुर्ग और सबसे कम उम्र का व्यक्ति बन गया है या बन गई है? तो क्या ये ज्योति रात्रे और काम्या कार्तिकेयन है ऑप्शन ए, क्या ये ऑप्शन बी है संजीव सूरी और कामी रीटा रिस्पेक्टिवली, या फिर ऑप्शन सी है ये चित्रसेन साहू एवं एस कार्तिकेयन, और चौथे ऑप्शन है रजनी जोशी और आ, अंगारवाड़ी, रश, रजनी जोशी और अंगारवाड़ी। तो जल्दी से इसका आंसर देंगे आप लोग, इनमें से कौन सी वो जोड़ी है जो सबसे ज्यादा उम्र दराज और सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट फतेह करने का इन्होंने रिकॉर्ड बनाया है, भारत की वो जोड़ी कौन है? तो ये आपके पास में ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे ज्योति रात्रे और काम्या कार्तिकेयन। ज्योति रात्रे जो 55 साल की उम्र में माउंट एवरेस्ट पर फतेह करने वाली भारत की सबसे ज्यादा उम्र दराज व्यक्ति बन गई हैं, और ये काम्या कार्तिकेयन इस एस कार्तिकेयन के साथ में, यानी कि ये इनके पिता हैं, ये जो आपके एस कार्तिकेयन हैं इनकी बेटी हैं कौन, काम्या कार्तिकेयन। और ये काम्या कार्तिकेयन और अपने पिता एस के कार्तिकेयन के साथ में माउंट एवरेस्ट फतेह करने के बाद में ये भारत की सबसे कम उम्र की क्या बन गई हैं, आपका पर्वतारोही बन गई हैं, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतेह कर लिया है। Who holds the record for maximum ascents to Mount Everest? Mount Everest पर अधिकतम बार चढ़ाई करने का विश्व रिकॉर्ड किसके पास है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये रिकॉर्ड जिनके पास भी है, ऑप्शन देख लेते हैं हमारा, कामी रीटा शेरपा, सांग दावा शेरपा, दार्जे ग्यालेंग या फिर फुरबा ताशी। तो कामी रीटा शेरपा, पासगंग पासंग दावा शेरपा, दोरजे ग्याल ग्यालसेन या फिर फुरबा ताशी, इनमें से जो भी वो व्यक्ति हैं जिनके पास में सर्वाधिक बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड है, उनके पास ये रिकॉर्ड मई 2018 से है और ये कंटिन्यूअसली अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते जा रहे हैं। तो जल्दी से आप लोग इसका ऑप्शन देखेंगे कौन कौन से हैं, कामी रीटा शेरपा, सांग दावा शेरपा, डार्जे ग्यालिंग या फिर फुरबा ताशी। तो इसका जवाब हो जाएगा हमारे पास में कामी रीटा शेरपा, जो कि नेपाल से हैं, नेपाल से हैं और ये अभी तक 30 बार, 30 टाइम्स माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई कर चुकी हैं। माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है? आप लोगों से ये पूछा गया है सवाल, आप लोग ही इसका जवाब देंगे। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? ठीक है। Which state of India became the first state to introduce AI based traffic management system? Bharat का कौन सा राज्य एआई आधारित यातायात प्रबंधन प्रणाली शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? क्या ये अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, मणिपुर है या फिर सिक्किम है?
इस क्वेश्चन को डील करने से पहले आप लोग इन चारों राज्यों की राजधानी के नाम हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएंगे। ये चारों आपके सेवन सिस्टर्स जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के हैं, उन चार राज्यों के आप क्या बताएंगे, राजधानी का नाम बताएंगे। उसके बाद आप लोग जवाब देंगे। एआई बेस्ड यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड पर आधारित यातायात प्रबंधन प्रणाली शुरू करने वाला कौन सा राज्य देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है? जल्दी से इसका जवाब देंगे। A Arunachal Pradesh, B Nagaland, B Nagaland, C Manipur या फिर डी सिक्किम। <clears throat> ये है आपका option number D Sikkim. Sikkim Bharat का पहला ऐसा राज्य बन गया है जो पूर्णतः स्मार्ट मोड में अब अपना क्या करने वाला है, पूरे राज्य का यातायात प्रबंधन करने वाला है। Very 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 important. Which country is set to host FIFA 2007 Women's World Football Cup? तो क्या ये ब्राजील है, क्या ये पेरू है? पेरू। तो क्या ये ब्राजील है, क्या ये पेरू है, क्या ये अर्जेंटीना है या फिर ये कोलंबिया है? तो ये जो भी आपका देश है जो 2027 में महिला फुटबॉल विश्व कप का क्या करने वाला है, मेजबानी करने वाला है, ये पहला दक्षिण अमेरिकी, पहला दक्षिण अमेरिकी देश बन जाएगा जो इस प्रतियोगिता की क्या करेगा, मेजबानी करेगा, मेजबानी करेगा। तो ये आपका ऑप्शन है ब्राजील, पेरू, अर्जेंटीना या फिर कोलंबिया। इसका आंसर हो जाएगा आपके पास में ए ब्राजील। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में भारत उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? भारत उद्योग परिसंघ जिसका मुख्यालय है दिल्ली या फिर नई दिल्ली, और ये एक गैर सरकारी क्या है, ट्रेड एसोसिएशन है, व्यापारिक क्या है, एक परिसंघ है, है ना। इसका हाल ही में किसे बनाया गया है? Who has recently been appointed at the president of Confederation of Indian Industry? A. Rajiv Soni, B. Arun Tripathi, C. Sanjeev Suri या फिर डी. ऋचा शर्मा। जल्दी से इसका जवाब आप लोग देंगे। A Rajiv Soni, B Arun Tripathi, C Sanjeev Suri या फिर डी ऋचा शर्मा। कौन बन गए हैं इसके प्रेसिडेंट, अध्यक्ष? तो ये हो जाएंगे आपके option number C Sanjeev Suri. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। टू लैम किस देश के नए राष्ट्रपति बन गए हैं?
तो टू लैम जो हैं वो हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति बनाए गए हैं? ईरान, वियतनाम, साउथ सुडान या फिर ब्राजील? तो जल्दी से इसका जवाब देंगे, ईरान, वियतनाम, साउथ सुडान या फिर ब्राजील। किसके राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है टू लैम नामक व्यक्ति को? तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वियतनाम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ है? Very important. तो अंतरराष्ट्रीय जो सौर गठबंधन है उसका मुख्यालय कहाँ होगा? ए पेरिस में होगा, बी दिल्ली में होगा, सी मार्सेल में होगा या फिर डी गुरुग्राम में होगा। तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गुरुग्राम। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित में से कौन 2024 में रिलीज होने वाले होने के 48 घंटों के भीतर एल्बम ऑफ द ईयर बन गया है? Very important. Which amongst the following became album of the year within 48 hours of its release in 2024? क्या ये A Girl with No Face, Prelude to Ecstasy, The Tortured Poets Department या फिर Wall Eyes? ये जो आपका एल्बम है जो 48 घंटों के अंदर में ही वर्ल्ड नंबर 1 बन गया है या फिर the song of the year या एल्बम ऑफ द ईयर बन गया है, ये टेलर स्विफ्ट द्वारा टेलर स्विफ्ट द्वारा रिलीज किया गया क्या है आपका एल्बम है। इसका नाम क्या है आप लोगों को ये बताना है। Girl with no face, Prelude to Ecstasy, the Tortured Poets Department या फिर वॉल ऑफ आइस। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, the Tortured Poets Department. ये टेलर स्विफ्ट की जिंदगी का बहुत ही एक क्या बोला जाएगा <clears throat> पर्सनल सॉन्ग है, या फिर वो अपनी जीवन से जुड़े हुए आपके जो भी एक्सपीरियंसेस रहे हैं उनको उन्होंने चरितार्थ करने की कोशिश की है संगीत के माध्यम से। तो ये ऐसा आपका एल्बम बन गया है जो एक दिन में, एक दिन में स्पॉटिफाई पर 38 करोड़ बार सुना गया। एक दिन के अंदर 38 करोड़ बार सुना गया है। तो इसने ये रिकॉर्ड बनाया है। आगे चलते हैं। Where is Salim Ali Wildlife Sanctuary is located? Salim Ali Wildlife Sanctuary, Salim Ali वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड, महाराष्ट्र, गोवा या फिर कर्नाटक? जल्दी से इसका जवाब देंगे। उत्तराखंड, महाराष्ट्र, गोवा या फिर कर्नाटक। सलीम अली वन्य जीव अभ्यारण्य, तो ये आपका मौजूद है कहां पर? अभ्यारण्य की बात की जा रही है, अभ्यारण्य है कहां पर? गोवा में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
Who is known as the bird man of India? Bharat में बर्ड मैन के नाम से किसे जाना जाता है या भारत के बर्ड मैन के नाम से कौन सुप्रसिद्ध है? क्या ये जी डी मुरादकर हैं, क्या ये एम एस स्वामीनाथन है, क्या ये सलीम अली हैं, या इनमें से कोई भी नहीं है? तो हमको मालूम है ये जो जी डी मुरादकर है इन्हें हम क्या बोलते हैं? Grass man of India. Bharat के ग्रास मैन के रूप में जाने जाते हैं कौन? जी डी मुरादकर। जबकि एम एस स्वामीनाथन जो हैं ये क्या है? ये भारत में हरित क्रांति के जनक, जनक हैं, father of green revolution in India. Bharat में हरित क्रांति के जनक हैं। और ये जो सलीम अली हैं इन्हें ही हम किस नाम से जानते हैं? बर्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। पिछले एक दो सालों पहले अक्षय कुमार द्वारा रोबोट 2 नामक एक मूवी रिलीज की गई थी, जिसमें जो पंछी, पंछी से संबंधित एक उसका कैरेक्टर होता है वो सलीम अली का कैरेक्टर पोर्ट्रे कर रहा होता है। तो यहाँ पर खत्म होता है हमारे लिए जो नेशनल इंटरनेशनल current affairs हमने कल यानी कि बुधवार को डील किया था, उस पर बेस्ड कुछ एमसीक्यूज। अब हम आपसे मिलेंगे फिर सोमवार को इसी समय दोपहर को 3 बजे, और उस दिन हम डील करेंगे मई महीने के चौथे हफ्ते में होने वाले जो छत्तीसगढ़ से संबंधित current affairs होंगे उनको। तब तक के लिए आप अपने क्वेश्चंस को रिवाइज करते रहेंगे, current affairs को रिवाइज करते रहेंगे और अपने एग्जाम में एक्सेल करते रहेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।